ऐसी क्या वजूहात हैं कि Elon musk इंसानों की कॉलोनी Mars पर बनाना चाहते हैं और क्यों इस हरी भरी ज़मीन को यानी अर्थ को छोड़ना चाहते हैं? इन तमाम सवालों का जवाब मिलेंगे हमें आज की इस वीडियो में। इससे पहले कि हम अपनी मौजू की तरफ बढ़ें, आपसे एक दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि हमारी नए आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंचती रहें।
Eight, seven, six, five. We have to go for main engine start. Two, one, zero. Booster ignition and liftoff of Shuttle Endeavour with NASA's final space.
Basically देखने पर Elon musk एक बिजनेसमैन और बहुत ही फेमस पर्सन है। Elon musk ने 2002 में स्पेस एक्स कंपनी की बुनियाद रखी। स्पेस एक्स कंपनी 2008 में दुनिया का वो पहला रॉकेट बनाने वाला कंपनी बना जो रॉकेट आईएसएस यानी इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन तक जाकर वापस अर्थ पर आकर सक्सेसफुल लैंडिंग कर सके। ये तो हो गया Elon musk के बारे में थोड़ा सा इंट्रोडक्शन। चलते हैं उन दो सवालों की तरफ, किस वजह से Elon musk अर्थ को छोड़ना चाहता है? नाज़रीन इकरामी, अगर देखा जाए तो हमारी इस ज़मीन पर इंसानों की बढ़ती हुई आबादी एक मुसलसल ख़तरा बन रहा है, जो कि ग़िज़ाइयत की कमी का सबब बन रहा है। चलो इन सब बातों से हम निपट भी लें तो साइंसदानों के सर पे मंडराता हुआ एक और ख़तरा जो कि एस्ट्रॉइड्स का है। जी हाँ, हमारे इस गैलेक्सी में बहुत से स्टार्स टूट कर एस्ट्रॉइड्स में तब्दील हो गए हैं, बल्कि बिलियन सालों से चलती आ रही एस्ट्रॉइड्स का ऑर्बिट में घूमने की वजह से बहुत सारे एस्ट्रॉइड्स ज़मीन, चांद, Mars और कहीं दूसरे प्लैनेट्स पर गिरते हैं। साइंसदानों का कहना है कि एक ऐसा दिन भी आएगा कि एक बहुत बड़ा एस्ट्रॉइड्स ज़मीन से आ टकराएगा, जिसकी वजह से ज़मीन पर ज़िंदगी का नामो निशान ठीक उसी तरह मिट जाएगा जैसे आज से हज़ारों साल पहले डायनासोर्स के मौत का सबब बना था, जिसकी वजह से Elon musk Mars पर इंसानों की कॉलोनी बनाना चाहता है। और Elon musk की तरफ से ये ऐलान किया गया कि 2050 तक इंसानों की कॉलोनी Mars तक बनाई जा चुकी होगी और उस पर इंसान रह रहे होंगे। उम्मीद है कि Live Science की ये वीडियो आपने बहुत इंजॉय किया होगा। अपना रखिए बहुत सारा ख्याल। खुदा हाफिज़।